आईए सुनते हैं पाठ मानवी करुणा की दिव्विचमक लेखक सर्वेश्वर दयाल सक्सेना प्रिष्ट संख्या 83-90 सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म सर 1927 में जिला बस्ती उत्तर प्रदेश में हुआ उनकी उच्च सिक्षा इलाहबाद विश्वविद्याले में हुई वे अध्यापक आकाश्वाणी में स्वहयक प्रडियूसर दिन्मान में उपसंपादक और पराग के संपादक रहे सर 1983 में उनका आकस्मिक निधन हो गया सर्वेश्वर बहुमुखी प्रतिभागे सहिस्तिकार थे विकवी कहनिकार उपन्यासकार निबंदकार और नटक कार थे सर्वेश्वर की प्रमुकृतियां है काट की घंटिया कुआनो नदी जंगल का दर्द खूटियों पर टंगे लो खूटियों पर टंगे लोग पर उन्हें सहित्य अकादिमी का पुरसकार मिला। सर्वेश्वर जी इस्थमकार थे और चर्चे और चर्खे नाम से दिनमान में जो इस्थम लिखते थे उसमें बेबाग सच कहने का साहस दिखता है। जन में तो बेल्जियम यूरूप के रैम्स चैपल शेहर में जो गिरजों, पादरियों, धर्म गुरूओं और संतों की भूमी कही जाती है। परंदू उन्होंने अपनी करम भूमी बनाया भारत को। फादर बुलके एक सन्यासी थे, परंदू पारंपरिक अर्थ में नहीं। सरवेक्षर का फादर बुलके से अंतरंग समन्ध था, जिसकी जलक हमें इस संस्प्रण में मिलती है। लेखक का मानना है कि जब तक राम कता है, इस विदेशी भारती साधू को याद किया जाएगा, तथा उन्हें हिंदी भाषा और बोलियों के अगाद प्रेम का उधरन म नहीं था, उसके लिए इस जहर का विधान क्यों हो, ये सवाल किस इश्वर से पूछें, प्रभू की आस्था ही जिसका अस्थित्व था, वो दे की इस यात्रा की परिक्षा उम्र की आखरी देहरी पर क्यों दे, एक लंबी पादरी के सफैद चोगे से ढकी आकृती सामने है, गूरा रंग, सफैद जहाई मारती भूरी दाड़ी, नीली आखें, बाहें खोल गले लगाने को आतर, इतनी ममता, इतना अपनत्व इस साधू में अपने हर एक प्रेजन के लिए उमरता रहता था, मैं 35 साल से इसका साक्षी था, तब भी वो जब वो इलाबाद में थे और तब भी जब वो दिली आते थे, आज उन बाहों का दवाव मैं अपनी चाती पर महसूस करता हूँ, फादर को याद करना एक उदास शांत संगीत को सुनने जैसा है, उनको देखना करोना के निरमल जल में स्नान करने जैसा था, और उनसे बात करना कर्म के संकल्प से भर ना था, मुझे परिमल के वे दिन याद आते हैं, जब हम एक पारिवारिक रिष्टे में बंधे जैसे थे, जिसके बड़े फादर बुलके थे, हमारी हसी मजाग में वो निरलिप्त शामिल रहते, हमारी गोश्चूं में वो गंभीर बहस करते, हमारी रचनाओं पर बेबा में पहली बार अन डालना याद आता है, और नीली आखों की चमक में तेरता वातसल भी, जैसे किसी उंचाई पर देवदारू की छाया में खड़े हों, कहां से शुरू करें, इलाहबाद की सड़कों पर फादर की साइकल चलती दीख रही है, वो हमारे पास आकर रुकती है उसकराते हुए उतरते हैं, देखी देखी, मैंने उसे पढ़ लिया और मैं कहना चाहता हूँ उनको क्रोध में कभी नहीं देखा, आवेश में देखा है और ममता तथा प्यार में लबालब छलकता महसूस किया है, अक्सर उन्हें देखकर लगता है कि बेलजियम में इंजि बनने की इच्छा कैसे जग गई जबकि घर भरा पूरा था, दो भाई, एक बहिन, मा, पिता सभी थे, आपको अपने देख की याद आती है, मेरा देख तो अभारत है, मैं जन्म भूमी की पूछ रहा हूँ, हाँ आती है, बहुत सुन्दर है मेरी जन्म भूमी, रैम्स चै अपने अभिन मित्र डॉक्टर रगुवंश को वो इन चिठियों को दिखाते थे, पिता और भाईयों के लिए बहुत लगाओ मन में नहीं था, पिता देविसाई थे, एक भाई वहीं पादरी हो गया है, एक भाई काम करता है, उसका परिवार है, बहन सक्त और जिद्दी थी, बहुत देर से उसने शादी की, फादर को एक आद बार उसकी शादी की चिंता व्यक्त करते उन दिनों देखा था, भारत में बस जाने के बाद दो या तीन बार अपने परिवार से मिलने भारत से बेलजियम गए थे, लेकिन मैं तो सन्यासी हूँ, आप सब छोड़ कर क्यों चले आए, प्रभु की इच्छा थी, वो बालकों की सी सरलता से मुस्करा कर कहते, मा ने बच्पन में ही घोशित कर दिया था कि लड़का हाथ से गया, और सचमुच इंजिनिरिंग के अंतिम वर्ष की पढ़ाई छोड़, फादर बुल के सन्यासी होने जब धर्म पास गए और कहा कि मैं सन्यास लेना चाहता हूं तथा एक शर्त रखी, कि मैं भारत जाओंगा, भारत जाने की बात क्यों उठी, नहीं जानता, बस मन में ये था, उनकी शर्त मान ली गई और वो भारता गए, पहले जिसेट संग में दो साल पादरियों के बीच धर्माचा थे, शोध प्रबंद प्रयाग विशविद्याले के हिंदी विभाग में रहकर 1950 में पूरा किया रामक था, उत्पत्ति और विकास, परिमल में उसके अध्याय पढ़े गए थे, फादर ने मातर लिंक के प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का रूपांतर भी किया, नील पं और वहीं बीमार पड़े, पटना आए, दिल्ली आए और चले गए, 47 वर्ष देश में रहकर और 73 वर्ष की जिंदगी जी कर, फादर बुल के संकल्प से सन्यासी थे, कभी-कभी लगता है वो मन से सन्यासी नहीं थे, रिष्टा बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे, दसियो साल बाद मिलने के बाद भी उसकी गंद मैसूस होती थी, वो जब भी दिल्ली आते जरूर मिलते, खोचकर समय निकाल कर, गर्मी, सर्दी, बरसा ज्येल कर मिलते, चाहे दो मिनिट के लिए ही, ये कौन सन्यासी करता है, उनकी चिंता हिंदी को राष्ट भाषा के रूप में देखने की थी, हर मंच से इसकी तकलीफ बयान करते, इसके लिए अकाट तरक देते, बस इसी एक सवाल पर उन्हें जुन जाते देखा, और हिंदी वालों द्वारा ही हिंदी की उपेक्षा पर दुख करते उन्हें पाया है, घर परिवार के बारे में, निजी दुख तकली से जन्मती है, हर मौत दिखाती है जीवन को नई राह, मुझे अपनी पत्नी और पुत्र की मृत्यू यादा रही है, और फादर के शब्दों से जरती विरल शांती भी, आज वो नहीं है, दिल्ली में बीबार रहे और पता नहीं चला, बाहें खोल कर इस बार उन्होंने ग फिर थी, तरलता जम गई थी, वह 18 अगस्त 1982 की सुबह 10 बजे का समय था, दिल्ली में कश्मीरी गेट के निकलसन कबरगाह में उनका ताबूत एक छोटी सी नीली गाड़ी में से उतारा गया, कुछ पादरी, रगवश जी राय का बेटा और उनके परिजन राजिश्वर सि उसे उता रहे थे, फिर उसे उठा कर एक लंबी संकरी उदास पेड़ों की घनी चाहां वाली सड़क से कबरगाह के आखरी छोड तक ले जाया गया, जहां धरती की गोद में सुलाने के लिए कबर अवाक मूँ खोले लेटी थी, उपर करील की घनी चाहां थी, और चारों पीच में गैरिक वसन पहने इलाभाद के प्रसिद्य विज्ञान सिक्षक डॉक्टर सत्य प्रकाश और डॉक्टर रगुवंश भी जो अकेले उस संकरी सड़क की ठंडी उदासी में बहुत पहले से खामोश दुख की किनी अपरचित आहटों से दबे हुए थे, से से प्रारतना की, फिर सेंट जेवियर्स के रेक्टर फादर पासकल ने उनके जीवन और कर्म पर शृद्धानजली अरपरत करते हुए कहा, फादर बुल के धरती में जा रहे हैं, इस धरती से ऐसे रतन और पैदा हूँ, डॉक्टर सत्य प्रकाश ने भी अपनी शृद्ध प्रश्ण अभ्यास एक, फादर की उपस्थिती देवदार की चाया जैसी क्यों लगती थी? दो, फादर बुल के भारती संस्कती के एक अभिन अंग हैं, किस अधार पर ऐसा क्यों कहा गया है? तीन, पाठ में आए उन प्रसंगों का उलेक कीजिए, जिनसे फादर बुल के का हिंदी प्रेम प्रकट होता है चार, इस पाठ के अधार पर फादर कामिल बुल के की जो चवी उभरती है, उसे अपनी शब्दों में लिखिए पाँच, लेखक ने फादर बुल के को मानवी करोना की दिव चमक क्यों कहा है? छे, फादर बुल के ने सन्यासी की परंपरगत चवी से अलग एक नई चवी प्रसुत की, कैसे? साथ, आशे इसपस्ट कीजिए क, नम आखों को गिनना स्याही पहलाना है ख, फादर को याद करना एक उदास शांत संगीत को सुनने जैसा है रचना और अभिव्यक्ती आठ, आपके विचार से बुल के ने भारत आने का मन क्यों बनाया होगा? नौ, बहुत सुन्दर है मेरी जन्म भूमी रैम्स चैपल इस पंक्ती से फादर बुलके की अपनी जन्म भूमी के प्रती कौन-कौन सी भावनाएं अभिव्यक्त होती हैं आप अपनी जन्म भूमी के बारे में क्या सोचते हैं? भाशा अध्यान दस, मेरा देश भारत विशय पर 200 शब्दों का निबंध लिखिये आपका मित्र हटसन एंड्री आस्ट्रेलिया में रहता है उसे इस बार की गर्मी की छुट्टियों के दौरान भारत के परवतिये प्रदेशों के भ्रमन के लिए निमंतृत करने ही तूपत्र लिखिये बारा मा ने बच्पन में ही घोशित कर दिया था कि लड़का हाथ से गया गवे रिष्था बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे गव उनके मुक्सिस सांतवना के जादू भरे दो शब्द सुनना एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्याज से जन्मन दी थी चा पिता और भाईयों के लिए बहुत लगाओ मन में नहीं था लेकिन वो इस प्रती में अकसर डूप जाते पाठेतर सक्रीता फादर बुलके का अंग्रेजी हिंदी कोश उनकी एक महत्यपूर देन है इस कोश को देखिये समझे फादर बुलके की तरह ऐसी अनेक विभूतियां हुई हैं जिनकी जन्म भूमी अन्यत्र थी लेकिन कर्म भूमी के रूप में उन्होंने भारत को चुना ऐसे अन्य व्यक्तियों के बारे में जानकारी एक अत्र कीजे कुछ ऐसे व्यक्तिय भी हुए हैं जिनकी जन्म भूमी भारत है लेकिन उन्होंने अपनी कर्म भूमी किसी और देश को बनाया है उनके बारे में भी पता लगाई है एक अन्य पहलू यह भी है कि पश्चिम की चका चौन से आकरशित होकर अनेक भारतिय विदेशों की और उन्मों को रहे हैं इस पर अपने विचार लिखे शब्द संपदा जहरबाद अर्थात एक तरह का जहरीला और कस्ट साध्य फोड़ा आस्था अर्थात बिश्वास फ्रद्धा देहरी अर्थात देहलीज पादरी अर्थात ईसाई धर्म का पुरहित या आचारिय आतुर याने अधीर उत्सुक निरलिप्त अर्थात आसकती रहित जो लिप्त नहो आवेश अर्थात जोश लबालब याने भरा हुआ धर्माचार अर्थात धर्म का पालन या आचरन रूपांतर अर्थात किसी वस्तू का बदला हुआ रूप अकाट अर्थात जो कट ना सके जो बात काटी ना जा सके विरल अर्थात कम मिलने वाली ताबूत अर्थाथ शव या मुर्दाग ले जाने वाला संदोक या बक्सा करील अर्थाथ जाड़ी के रूप में उगने वाला एक कटीला और बिना पत्ते का पौधा गैरिक वसन अर्थाथ साधूँ द्वारा धारण किये जाने वाले गेरूए वस्त्र श्रद्धानत अर्थाथ प्रेम और भक्ति युक्त पूछ जिफाव यह भी जाने परिमल निराला के प्रसिद्ध काविस संकलन से प्रिणना लेते हुए 10 दिसंबर 1944 को प्रयाग विशविद्याले के सहितिक अभिरूची रखने वाले कुछ उत्साही यिवक मित्रों द्वारा परिमल समू की स्थापना की गई परिमल द्वारा अखिल भारती इस्तर की गोस्ठियां आयुजित की जाती थी जिनमें कहानी, कविता, उपन्यास, नाटक आधी पर खुली आलोचना और उन्मुक्त बहस की जाती परिमल का कारिक्षेत्र इलहाबाद था, जौनपुर, मुंबई, पत्थुरा, पटना, कटनी में भी इसकी शाखाय रही परिमल ने इलहाबाद में सहित्तिक चिंतन के प्रती नए दृष्टिकून का ना केवल नर्माड किया, बलकि शहर के वातावरण को एक सहित्तिक संस्कार देने का प्रयास भी किया फादर कामिल बुलके, 1909 से 1982 तक, शिक्षा, M.A. Ph.D. हिंदी प्रमुख कृतियां, रामकथा, उत्पत्ति और विकास, रामकथा और तुलसीदास मानस कौमुदी, इसा, जीवन और दर्शन अंग्रेजी हिंदी कोश, 1974 में पाद्मभूशन से सम्मानित मानस कौमुब झीज़, शिक्षा, M.A. Ph.D. क्ल हınd उत्पत्ति पत्त Ahora